Hello, welcome to Ken Studies. CAPF(AC 2022 का जो Mentorship Program चल रहा है उसमें टेस्ट 2 का आज हम सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। जो, अ, प्रोग्राम को सब्सक्राइब किए हुए हैं उनको टेस्ट मिल चुका है और अपने टेस्ट को सोल्व भी किया है, तो इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं। फर्स्ट है, which of the following statements is are correct. First है, Al-Biruni was born in 1073 AD। तो ये एक्चुअली जो है ये गलत स्टेटमेंट है, ये 1073 नहीं 973 में बॉर्न हुआ था। He came from Uzbekistan, yes, first statement गलत है, सेकेंड स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है और सेकेंड स्टेटमेंट सही है। तो अब हमारे पास आंसर, अ, बी और डी में कोई भी होगा। तो, अ, ये अब तीसरा पर दारोमदार है, ही रोट रिहला इन अरेबिक। तो रिहला एक्चुअली जो है वो लिखा गया था, ये आपके, अ, अल्बेरूनी के द्वारा नहीं लिखा गया था, बट ये किसके द्वारा लिखा गया था, इब्न बतूता के द्वारा लिखा गया था। तो रिहला इब्न बतूता के द्वारा लिखा गया था और जो अल्बेरूनी के द्वारा लिखा गया था वो किताबुल हिंद लिखा गया था। तो थर्ड स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तो आपका बी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुरी, अ, कुदिरई चेत्तीस। तो कुदिरई चेत्ती कौन थे? Military commander no, spices merchant no, architects no, horse merchant. Horse merchant थे विजयनगर एम्पायर में, विजयनगर एम्पायर में। और विजयनगर एम्पायर जो है उस समय का एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग एम्पायर था और कहीं ना कहीं हॉर्स जो है उसके, अ, मिलिट्री में, मिलिट्री पावर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अदा करता था। तो कुदिरई चेट्टी क्या थे, घोड़े के व्यापारी थे। तो इसका डी आंसर सही होगा। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, consider the following statements about Sufism. Sufism के बारे में आपको निम्नलिखित कथनों पे विचार करना है कि the Sufis were critical of the dogmatic definition and scholastic methods of interpreting the Quran and Sunnah traditions of the prophet adopted by the theologians. Yes, जो सूफी थे, इनफैक्ट जो इस्लाम है तो इंडिया में जो मेजोरिटी इस्लाम है उसको सूफी इस्लाम कहते हैं। और सूफी इस्लाम जो उन्होंने एक्सपीरियंस से जो कुछ जाना था वो चीज़ को एक्सेप्ट किया और बहुत लोगों ने जो ये मना किया कि जो ओरिजिनल आप कुरान जो बोलते हो या सुनना है तो वो एब्सोल्यूट नहीं है। आप हम जो कुछ इंटरप्रेट कर रहे हैं, जो कुछ हम समझ रहे हैं चीज़ों को, तो वो सुधार जरूरी है। और ये नहीं है कि एब्सोल्यूट जो उन्होंने कह दिया वो, इनफैक्ट जैसे राबिया, मंसूर बिन हिलाज, फरीद, तो मंसूर को कहा जाता है कि उन्होंने बोला कि मेरा जो एक्सपीरियंस है वो डिफरेंट कहता है, कुरान में जो सुन्ना में जो लिखा हुआ है वो अलग है। और इस वजह से मंसूर को कहा जाता है कि जिंदा काट काट करके, पीस पीस में काट करके उन्हें मार दिया गया, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा अनहल अनल हक, यानी कि मैं जो हूँ, जैसे आ, कहते हैं ना कि अहम ब्रह्मास्मि, तो उसी प्रकार उन्होंने कहा अनल हक, यानी कि जो प्रोफेट है, यस उनका अपना एक्सपीरियंस था, लेकिन ये कहते हैं जैसे राबिया कहती है, राबिया लेडी एक इस्लाम में आपकी सूफी सेंट हुई, फिर मंसूर, फरीद, ये सब कहते हैं कि हमारा भी इंटरप्रिटेशन अपने आप में सही है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। Sufi shout and interpretation of the Quran on the basis of their personal experience, कि हमने जो एक्सपीरियंस किया है वो उसके आधार पर इंटरप्रिटेशन होना चाहिए। तो सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट आपका कह रहा है consider the following statements about Ibn Battuta. ये अबाउट, ठीक है ना, ठीक है, ये दोबारा ही अबाउट इब्न बतूता। तो इब्न बतूता के बारे में, ही केम फ्रॉम मोरक्को, तो मोरक्को से इब्न बतूता आए, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। He was made Qazi of Delhi by Sultan Muhammad bin Tughlaq, ये भी सही है कि वो दिल्ली का काजी उन्हें बना दिया गया। कुछ टाइम के लिए सुल्तान से इनका मतभेद हुआ तो ऑब्वियसली है जेल में भी इन्हें रहना पड़ा, फिर ये चाइना भी भेजे गए, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि इनका नॉलेज इतना अधिक था कि इन्हें काजी बना दिया गया। काजी यानी कि जो भी है आप फैसले वगैरह सुनाएंगे। नेक्स्ट कह रहा which one among the following is not a function of Mir Bakshi, the head of military department as well as of the nobility under the Mughal rule. इसमें कह रहा कि कौन सा सही नहीं है, नोट फंक्शन, फंक्शन नहीं है। तो he made recommendations for appointment to mansab, appointment to mansabs to the emperor. जो मनसब बनते थे, मनसबदार होते थे, जो एक तरह से हाई ऑफिशियल होते थे, तो जो आपके मीरबख्शी होते थे वो जो बादशाह थे उनको रिकमेंड करते थे कि ये लड़का जो है ये और ये आदमी जो है वो टैलेंटेड है, वो आ, आप इनको रख सकते हैं, इन्हें पोस्ट पे रख सकते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट तो है, सही है, यानी कि ये आंसर नहीं होगा। He collected reports of intelligence and information agencies of the empire and presented them to the emperor at the court. Yes, ये भी स्टेटमेंट सही है, तो ये आंसर आपका नहीं होगा। Next, he was responsible for all income and expenditure and held control over Khalisa Jagir and Inam lands. नहीं, ये लैंड रेवेन्यू वगैरह मेंटेन करने के लिए दूसरा डिपार्टमेंट था, तो ये इनका काम नहीं था, तो यही आंसर आपका हो जाएगा C. He was responsible for the security of foreign travelers on the highway of the empire. Yes, ये भी सही है, तो ये आंसर नहीं होगा, सी आपका आंसर होगा। नेक्स्ट कह रहा है शिवाजी के मिलिट्री इक्विपमेंट, मिलिट्री इनके uh, बारे में, मिलिट्री का जो अरेंजमेंट था, ठीक है, मिलिट्री इक्विपमेंट। करा he was a master in guerrilla tactics and swift cavalry warfare. तो शिवाजी, यस, शिवाजी मास्टर्स थे गुरिल्ला वॉरफेयर। इनफैक्ट वो जानते थे कि औरंगजेब की सेना जो है हमसे बहुत बड़ी है, तो हम डायरेक्ट फाइट में उसे हरा नहीं सकते हैं, तो गुरिल्ला फाइट ये में एक्सपर्ट थे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपका सही है। नेक्स्ट है, he had built a series of fortified strongholds on the table mountain of the western Deccan. Deccan में जो क्षेत्र है उसमें वो उन्होंने बहुत सारे स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाए, किले बनाए, फोर्टिफाइड स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाए, यानी कि मजबूत किले बनाए, तो ये भी सही है। तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है seven, consider the following statements about the European travellers to India. Sir Thomas Roe, the representative of the East India Company, was granted the permission by Jahangir to open a factory at Surat. First statement uh, जो है वो आपका हम ये के अनुसार देखते हैं। uh, फिलहाल मान के चलो आपको लगेगा फर्स्ट शायद सही है, लेकिन हम और को देखते हैं। Captain Hawkins was driven out of Agra by the Mughals at the instigation of the Portuguese. ये स्टेटमेंट सही है। Father Montserrat travelled with Akbar on his journey to Kashmir, ये भी सही है। तो टू और थ्री सही है। फर्स्ट क्यों गलत है कि एक्चुअल में जहांगीर ने जो खुर्रम था, यानी कि शाहजहां, बाद में उसके बाद जो बादशाह बने, तो शाहजहां को जो सूरत था उसका जो दीवानी अधिकार था, यानी कि सूरत का जो कंट्रोल था वो दे दिया गया था खुर्रम यानी कि शाहजहां को। तो शाहजहां ने फिर उसको ग्रांट किया सर थॉमस रो को। फर्स्ट स्टेटमेंट आपका गलत है, तो इस वजह से आपका सही ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, between 1309 and 1311 Malik Kafur led two campaigns in South India. The significance of the expedition lies in it that they reflected a high degree of boldness and a spirit of adventure on the part of the Delhi ruler. Yes, ये सही है कि दिल्ली के तरफ से डीप साउथ में जा करके उसने बहुत सारा रिसोर्सेस लूट करके लाया, लूट करके इन द सेंस की एज ए बर्डन ये कि आप पे करो, ट्रिब्यूट पे करो, तो वो एक तरह से बोल्डनेस था, स्पिरिट ऑफ एडवेंचर था। फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। The invaders return to Delhi with untold wealth. Yes, वो फर्स्ट गए अटैक तो देखे मंदिर, एक तरह से मंदिर और ये सारे इतने रिसोर्स पड़े हुए हैं, तो बोले अटैक करो और ट्रिब्यूट वहां से वसूल करो, वहां हमें राज्य डायरेक्ट स्थापित नहीं करना है, वहां से ट्रिब्यूट लेना है। तो फर्स्ट और सेकंड सही है।
Third, they provided fresh geographical knowledge. नहीं, ये ज्योग्राफिकल नॉलेज के लिए ये नहीं किया गया था, ये नॉलेज इसके पहले भी था, तो ये इसने ये कंट्रीब्यूट नहीं किया। Alauddin promoted Malik Kafur to the rank of Malik Nayab और vice regent of the empire, यानी कि सेकेंड इन कमांड एम्पायर का, तो फोर भी सही है, तो वन टू और फोर इसका सही आंसर हो जाएगा, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर नाइन यदि देखते हैं, which of the following statements about the Vijayanagar empire is are true. The kings claim to rule on behalf of god Virupaksha. Yes, Lord Virupaksha के नाम से ये करते थे और इसी वजह से सिग्नेचर जो करते थे श्री विरूपाक्ष के नाम से करते थे, श्री विरूपाक्ष। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपका सही है। नेक्स्ट आपका कह रहा है कि second, the rulers use the title Hindu Suratrana to indicate their close links with God. यह सही है। इनफैक्ट हर राजा जो होता था वो चाहे जैसे देवपुत्रा, ठीक है, वो करने जिल्ले इलाही, हर कोई जो है कि अपने को संबंधित करते थे कि हम जो है देवताओं से संबंधित हैं, तो हर रूलर ये करता था। तो सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, तो फर्स्ट और सेकंड सही है, तो आपका जो है यह भी मात्र ये एलिमिनेट हुआ है। Third, all royal orders were signed in Kannada, Sanskrit and Tamil. ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो तमिल में ये, ये तेलुगु में किया जाता था श्री विरूपाक्ष के नाम से, तो ये आपका थर्ड गलत है, तो थर्ड गलत है, तो अब ये अब आपका फोर्थ पे दारोमदार है। Royal portrait sculpture was now displayed in temple, ये भी स्टेटमेंट सही है, तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट का रहा इक्ता इन Medieval India मिंट। तो इक्ता प्रणाली जो था वो क्या था? Land assign to religious personnel for spiritual purpose, no. Land revenue from different territorial units assign to army officers, तो ये आपका फिलहाल क्लोजेस्ट में से है। तीसरा देखते हैं, चैरिटी फॉर एजुकेशनल और cultural activity, no. Rights of the zamindar, no. ये मोस्ट अप्रोप्रिएट इसमें बी है। नेक्स्ट का रहा eleven, consider the following statements about Frank Francois और फ्रांसवा बर्नियर। तो ये फ्रांकोइस बर्नियर के बारे में कह रहा, ही केम फ्रॉम फ्रांस, यह सही है। He was in India from 1682 to 1694, नहीं, ये जो थे ये 1656 से लेकर के 1668 यानी 12 इयर्स तक थे, लेकिन ये पीरियड में नहीं, ये पीरियड में। He was the physician of Dara Shikoh, तो ये भी सही है, तो फर्स्ट और थर्ड सही है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट कहा रहा, अ, 12, स्टेटमेंट 1, द पही कास्ता peasants were non-resident cultivators cultivating land on a contractual basis. तो आपके दो किसान थे, ठीक है ना, एक खुद कास्ता और एक पही कास्ता। तो खुद कास्ता जो थे, जिनका सेम, अ, गांव जहां वो रहते थे वहीं उनका लैंड था, और पही कास्ता किसान जो थे वो दूसरे गांव से आते थे, तो उनको गुड टर्म्स एंड कंडीशंस मिलता था। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है पही कास्ता peasants worked under the temptation of favorable terms of revenue or the compulsion of economic distress. ये दोनों सही है और इनफैक्ट ये आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो ए होगा। देखो खुद कास्ता जो थे सेम विलेज में रहते थे, वो अपने लैंड पे करते थे। पही कास्ता जो था तो दो कारण से, आइदर पुश फैक्टर और पुल फैक्टर। यदि उस एरिया में अच्छा खेती नहीं हो रहा है या वर्षा नहीं हुआ, कुछ ऐसा सिचुएशन, तो वो पुश फैक्टर था। पुल फैक्टर क्या था कि गुड टर्म्स एंड कंडीशंस पे वो आते थे कि अच्छा वहाँ रेवेन्यू अच्छा है, लैंड कल्टीवेबल है, तो इसका दोनों सही है और ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, द zamindars were an exploitative class in Mughal India. सही है, जमींदार मुगल, अ, इंडिया में एक्सप्लॉइट करते थे। The zamindars often received the support of the peasantry in a large number of agrarian uprisings in North India in the 17th century. In fact, ये स्टेटमेंट भी सही है। ये एक्सप्लॉइट करते थे, लेकिन समटाइम फादर फिगर के, अ, टाइम ऑफन है, ऑलवेज नहीं है, ऑफन है, ठीक है। तो मेजोरिटी टाइम वो हेल्प करते थे, फादर फिगर के तरह काम करते थे। लेकिन क्या ये, अ, जमींदार को अच्छे तरीके से हेल्प करते थे पीजेंट, क्या इस वजह से एक्सप्लॉइट करते थे? तो कारण सही नहीं है। अपने आप में दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन कारण सही नहीं है, तो ये बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 14, Abul Hasan was one of the most eminent painters of Jahangir's reign. He painted the well-known Mughal Darbar scene describing. तो अबुल हसन इनफैक्ट कहते हैं कि पेंटिंग जहांगीर के, अ, टाइम में पेंटिंग्स अपने जेनिथ पे था, अपने शीर्ष पे था, अपने पर, अ, अपेक्स लेवल पे था। तो उसने जो आपका अबुल हसन है वो किस चीज का पेंटिंग किया था? Jahangir ascension to the throne. Jahangir जब सिंहासनारूढ़ हुआ, तख्त नसीनी का वर्णन करता है, तो ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करा, who among the following ministers in the 8 member council यानी अष्टप्रधान of Shivaji held charge of finance। तो फाइनेंस का जो कौन था? अमात्य थे। नेक्स्ट है सूरसागर। तो सूरसागर क्या है? सूरदास ने लिखा है। तो सबसे पहले बात है कि सूरदास जिसमें है वही, तो ये नहीं होगा। तो पोएटिक वर्क ऑफ सूरदास ये आसान है।
Next, which one of the following was not a painter, not है, ठीक है, a painter of Akbar court, तो दसवंत थे, अब्दुल शमसद थे, कल्याण दास नहीं थे, बशावन थे, तो सी इसका आंसर हो जाएगा, सी नहीं थे। Next 18, after the death of Shivaji there was a fight for succession between, तो शिवाजी के जो थे दो बेटे थे, एक संभाजी और दूसरा राजा राम। तो संभाजी और राजा राम में फाइट पहले होता है, फिर जो है आ, कि संभाजी का फिर जो राजा राम का डेथ हो जाता है, तो राजा राम की वाइफ जो है ताराबाई होती है, संभाजी का बेटा जो होते हैं साहू जी होते हैं, तो फिर दो साहू जी और एज वेल एज ये राजा राम की वाइफ ताराबाई में फिर फाइट होता है, तो फिर जो है साहू जीतते हैं। तो पहले राजा राम और संभाजी में फाइट होता है, तो सी एटीन का सी हो जाएगा। Who among the following has issued the coin rupee for the first time? तो ये कॉइन रूपी फर्स्ट टाइम किसने किया? शेरशाह सूरी ने किया, ठीक है, शेरशाह सूरी। नेक्स्ट आपका जो है मैच करना है, तो मैच करने में आपका है मेहराब, तो जो आपको समझ में पहले आता है उसमें ये करना है, मेहराब, मिंबर, खुतबा और किबला। तो मेहराब क्या होता है? मेहराब जो आपका होता है कि बिल्डिंग जो बनता है, तो बिल्डिंग के इस पर जो वजन रखा जाता था, मान के चलो ये गेट है, तो ये इस ढंग से, अब इसके ऊपर एक तरह से ऊपर बिल्डिंग रखा, वजन रखा हुआ है, तो उसको मेहराब कहते थे। तो मेहराब का ये आर्क हो जाएगा, तो ए का आपका तीन हो गया, ठीक है ना, तो ए का तीन आपका दो में है, बी और ये सी और डी में है, ठीक है। अब देखते हैं मिंबर, मिंबर मान के चलो आपको नहीं पता है। अब फॉर एग्जांपल देखो खुतबा, तो खुतबा क्या होता था? ये सरमन, उपदेश एक तरह से, तो ये आपका फोर हो गया। और किबला, किबला जो होता था direction towards the Kaaba for prayer, तो ये हो गया। तो हमारे पास मिंबर जो हो गया स्टेप्ड पल्पिट हो गया, तो इसका सी आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट का रहा twenty one, consider the following statements. In the revenue administration of Delhi Sultanate, the in charge of revenue collection was known as Amil. तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, अमील के नाम से जाना जाते थे। Second, the Iqta system of sultans of Delhi was an ancient indigenous institution. No, ये जो आपका इक्ता सिस्टम जो आया था रेवेन्यू का, वो एक तरह से यदि हम देखते हैं तो मंगोलों के एरिया से आया, आपका मंगोल के तरफ से सेंट्रल एशिया से आया। तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है, वो इंडिजीनियस एंशियंट प्रणाली नहीं था, तो सेकेंड भी गलत हो गया। फर्स्ट सही है, सेकेंड आपका गलत है, तो ये दोनों खत्म हो गया। अब चूंकि फर्स्ट सही है तो ये भी हट गया, तो ए ही हमारा होगा। The office of Mir Bakshi came into existence during the reign of Khilji sultans of Delhi, no, ये आपका मुगल के टाइम में आया, तो ये भी गलत हो गया, तो ए। नेक्स्ट आपका है Francois Bernier dedicated his work of writing from India to, तो ये लुइस फोर्टीन डायरेक्ट आपके हैं। नेक्स्ट है the Tungabhadra river provided sustenance to which empire, तो तुंगभद्रा जो रिवर था वो किसको प्रोवाइड किया सस्टेनेंस, यानी भरण पोषण जो विजयनगर एम्पायर को किया करता था। नेक्स्ट आपका है 24 number, consider the following statements about Alauddin Khilji's market policy. He placed market under the control of high officers called Sahna, Sahna ए मंडी कह सकते हैं, Sahna ए Mandi, for strictly controlling the shopkeepers and prices. कहते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी को सिकंदर ए सानी बनना चाहता था और मंगोलों का आक्रमण झेल रहा था, तो उसको बड़ी सेना चाहिए थी। बड़ी सेना रखने के लिए आपको सेना को वेतन देना पड़ेगा, ज्यादा देना पड़ेगा। तो या तो क्या करो कि प्राइस को कंट्रोल रखो तो कम सैलरी पे भी सरवाइव कर सकते हैं। तो इसने इन्फ्लेशन को एकदम कंट्रोल करके रखा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। कहते हैं कि यदि किसी ने कम तोला है तो उसका शरीर का मांस काट लिया था जाता था उतना, तो कोई भी घबरा करके प्राइस भी नहीं बढ़ाता था और सही कीमत पे सही से तौलता भी था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। Second statement, in order to ensure a regular supply of cheap, uh, cheap food grains, he ordered the land revenue from Doab region, uh, to be paid directly to the state. तो ये जो है कि डायरेक्टली आपको स्टेट, uh, को ये प्रदान किया जाए, सीधा भुगतान जो है राज्य को किया जाए, बीच में कहीं नहीं किया जाए, ताकि जो है वो आपका स्टेट के पास प्रॉपर तरीका से रेवेन्यू वगैरह रहे। तो सी इसका सही है स्टेटमेंट। नेक्स्ट है Marco Polo trip to India 1271 AD earned much fame in Europe on account of, उसने क्या किया जिसके कारण कि उसको फेमस हुआ? His having discovered a safe route to India, नहीं, सेफ रूट उस समय इंडिया का बहुत बाद में खोजा गया। His having established amicable relations with many kings in India, in fact हम इसको भी देखते हैं। His accounts of commercial, religious and social conditions in the East, yes, ये जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट है, तो ये आपका नहीं होगा, तो ये वाला हम श्योर नहीं थे, तो ये तो अब डी नहीं, यदि ई वाला सही होता तो शायद हमारे लिए फिर ये संभावना होता, तो इसका सी करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट आपका है Qutub Minar was originally four storied. Who among the following Delhi sultans raised the height to the structure by adding the fifth storey? यदि हम देखें कुतुब मीनार तो कुतुबुद्दीन ऐबक स्टार्ट किया, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो पूरा नहीं कर पाया। फिर धीरे धीरे करके और आपके मेजोरिटी वर्क जो आपके किए कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद, इनफैक्ट कुतुबुद्दीन ऐबक भी गुलाम थे और कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश हुए, तो इल्तुतमिश मेजोरिटी उसमें वर्क किए। तो लास्ट जो फिफ्थ है वो स्टोरी वो फिरोज शाह तुगलक ने कंप्लीट कराया, तो डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है which of the statement given below about the Mughal rule in India is false. Mughal rule के संबंध में कौन सा सही नहीं है? Peasant communities were a united and homogeneous group. No, united और होमोजीनियस नहीं थे, डिफरेंट पार्ट में लोगों की कंडीशन डिफरेंट थी। कुछ बड़े किसान थे, कुछ छोटे किसान थे, कुछ किसान की स्थिति बहुत बुरी थी, कुछ किसान थे जिनकी स्थिति सही थी। तो न तो ये होमोजीनियस थे और न यूनाइटेड थे, ठीक है, सही है, आ, ये है। There was an abundance of food grains, however खाद्यान्न की प्रचुरता थी। अब शायद ये लगेगा कि इसमें से जो है कि आ, कुछ लगेगा कि कुछ टाइम में प्रॉब्लम हुआ था, लेकिन जो हम मोस्ट अप्रोप्रिएट में देखते हैं तो खाद्यान्न की प्रचुरता वैसे थी। The state encourages those crops that brought in more revenue, yes ये भी सही है। मोस्ट रीजन प्रोड्यूस्ड TWO कर लो, ठीक है, two crops in a year, ये दो फसल का उत्पादन ये किया जाता था, तो इसका डी ये ए आपका गलत हो जाएगा, बाकी सही है। नेक्स्ट आपका 28, Bijak is a composition of teaching of Sant Dadu Dayal, Dadu Dayal no, ये आपका बीजक जो है कबीर का है, कबीर का, तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो गया। नेक्स्ट है the philosophy of Pushti Marg was propounded by Madhvacharya, ये माधवाचार्य नहीं है, वल्लभाचार्य है, वल्लभाचार्य, तो ये भी आपका गलत हो गया, तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट कह रहा है building Kalyan Mandapa was a notable feature in the temple construction in the kingdom of, तो ये किसके थे? विजयनगर एम्पायर के। नेक्स्ट है the ruins of Vijayanagar at Hampi were brought to light in 1800 by Colonel Colin Mackenzie, ठीक है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से है, तो ये सब का बहुत लोग का एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। Next 31, which one of the following was the original name of Tansen, the famous musician in the court of Akbar? उनका क्या नाम था? तो ये था रामतनु पांडे, रामतनु पांडे तानसेन का नाम था, ठीक है, तो इसका डी हो गया।
नेक्स्ट है, consider the following statements about Vijayanagar empire. Vijayanagara was noted for its market dealing in spices, textile and precious stone. Yes, ये फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है, Krishnadeva Raya's ruler was characterized by a strain within the imperial structure. No, in fact Krishnadeva Raya के जो चार वंश था, संगमा, शुलुबा, तुलुबा और अराबिदु, तो इसमें जो तुलुबा वंश के थे वो कृष्णदेव राया थे। कृष्णदेव राय के टाइम में स्ट्रॉन्ग था, कृष्णदेव राय के बाद प्रॉब्लम स्टार्ट होता है, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया। फर्स्ट सही है और सेकंड गलत है, तो जब फर्स्ट सही है तो ये आपका नहीं होगा और सेकंड गलत है तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो आपके पास सी आंसर बचता है। The Amar Nayaka were military commanders who were given territory to govern by the Raya. Yes, ये सही है, तो वन एंड थ्री आपके सही है। नेक्स्ट का रहा, consider the following Bhakti saints, Dadu Dayal, Guru Nanak, Tyagaraja. Who among the above was were preaching when the Lodi dynasty fell and Babur took over? Babur 1526 से लेकर के 1530 तक रहा, और बाबर जो पानीपत की लड़ाई में तो जो लोदी डायनेस्टी था तो वो इब्राहिम लोदी की हार होती है और बाबर जो है भारत का बादशाह बनता है। तो कह रहा है कि कौन जो उस समय थे, तो दादू दयाल। तो दादू दयाल का हम टाइम देखते हैं तो 1544 से लेकर के 1603 तक रहता है, यानी इस टाइम में अब बाबर का 1530 में डेट हो जाता है तो फर्स्ट स्टेटमेंट नहीं होगा। गुरु नानक, गुरु नानक का यदि हम टाइम देखते हैं तो 1469 से लेकर के 1539, इसका मतलब है इस बीच में ये थे, तो सेकेंड होगा। थर्ड त्यागराजा, त्यागराजा यदि देखते हैं हम तो ये क्या है 1767 से लेकर के 1847 तक है, तो इसका मतलब ये भी नहीं होगा, तो वन और थ्री नहीं होगा, तो ओनली बी होगा, ओनली टू होगा। नेक्स्ट है मैच करना है, match list one with list two and select the correct answer using the code given below the list. इसमें कुछ चीज हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं। तो किताबुल हिंद जो है अल्बेरूनी का है, रेहला इब्न बतूता का है, फिर आपका हुमायूं नामा जो है गुलबदन बेगम, और बादशाह नामा जो है वो लाहौरी, इनफैक्ट अब्दुल हमीद, अब्दुल हमीद लाहौरी, ठीक है। तो ये आपका एक का, ए का टू हो गया, ठीक है, ए का टू हो गया, और बी का आपका वन हो गया, सी का आपका थ्री हो गया, और डी का आपका फोर हो गया। तो ये कौन सा है, ये आपका two one four, two one, sorry sorry sorry, ये, ये आपका सी का फोर, ठीक है, डी का थ्री, तो ये डी आपका करेक्ट आंसर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, नेक्स्ट आपका है which one which one of the following does nirgun bhakti refers to. निर्गुण भक्ति का मतलब है, देखो दो होते थे, एक सगुण भक्ति और एक निर्गुण भक्ति। सगुण मतलब साथ में गुण, यानी कि किसी का फॉर एग्जाम्पल राम कृष्ण, तो वो उनमें सगुण भक्ति। निर्गुण भक्ति का मतलब है कि कोई नेम नहीं है और वो तो Shaivite from, uh, form of worship नहीं, वैष्णवाइट नो, इनकारनेशन नो, तो abstract form of god worship. Best example आपकी कबीर, ठीक है। नेक्स्ट, uh, आपका क्वेश्चन है 36, uh, with reference to religious history of medieval India, the Sufi mystics were known to pursue which of the following practices? तो सूफी क्या करते थे? First, meditation and control of breath, yes सही है, एक तरह से योगा, इसको मेडिटेशन योगा कह सकते हैं। Severe ascetic exercise in a lonely places, yes ये भी सही है। Recitation of holy songs to arouse a state of ecstasy in their audience, ये भी आपका सही है। तो 1 2 3 आपका सही है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, अ, अ, क्वेश्चन जो है 37, a forgotten empire written by a renowned historian Robert Sewell is about which one of the following empire? तो ये आपके विजयनगर एम्पायर के बारे में ये कहता है। नेक्स्ट कह रहा है कि consider the following statement about Sher Shah administration. He divided his empire into sarkar which were further subdivided into pargana. तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट आपका सही है कि सरकार, अ, को डिवाइड किया फर्दर परगना में, लेकिन, अ, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट, sarkar and the pargana were directly administered by Sher Shah without the help of any other official, no. In fact यदि सरकार देखे तो चीफ सिकदर और चीफ अमीन, अ, थे, सॉरी चीफ सिकदर और चीफ मुंसिफ, और उसके बाद परगना में सिकदर और अमीन, मुंसिफ और कारकुन होते थे। तो डायरेक्ट ये नहीं किए, इसके लिए और ऑफिसर थे। नेक्स्ट 39 का who among the following bhakti saints did not belong to nirgun. निर्गुण और सगुण हम ऑलरेडी डिफरेंस देख चुके हैं। तो, अ, जो कबीर थे वो निर्गुण थे, नानक निर्गुण थे, दादू निर्गुण, चैतन्य जो थे वो कृष्ण भक्ति के थे, तो चैतन्य जो है सगुना भक्ति के थे, तो डी इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट आपका 40, Mansabdari system of the Mughal was a complex system, its efficient functioning depended upon, किस चीज पे इसका डिपेंड करता था स्मूथ फंक्शनिंग? तो फर्स्ट है the practice of offering the title of mansabdar to military personnel only. No, only जो है वो मिलिट्री पर्सनल को नहीं दिया जाता था, और भी लोगों को दिया जाता था, रैंक के अनुसार दिया जाता था। इनफैक्ट मनसबदारी जो है रैंक के आधार पे, तो सिर्फ मिलिट्री वाले को नहीं दिया जाता था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जब गलत हो गया तो आपके पास आंसर आ गया। Proper functioning of the Dag branding system, proper functioning of the jagirdari system, तो ये 2 और 3 सही है, सी आपका ये बहुत सारा में जो भी है एक आपको मिल जाता है तो आप कर सकते हो। नेक्स्ट आपका है 41, which of the following did not constitute part of the army reform of Sher Shah? Sher Shah के आर्मी रिफॉर्म में करा कि कौन नहीं था? तो फर्स्ट है keeping a large army at the centre, yes ये था। Introduction of swiftly moving artillery, जो आपका आर्टिलरी जो था इसको बाबर ने किया था, ठीक है, बाबर, तो ये आपका गलत हो गया, यही आपका आंसर है। कैश पेमेंट टू सोल्जर ये था। Introduction of practice of branding horses ये भी इसने ये किया था। तो जो रिफॉर्म मेनली ये था ये बाबर के द्वारा किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आपका है बाबरनामा, तो बाबरनामा जो है तुझके बाबरी के नाम से लिखा गया था टर्किश लैंग्वेज में, ठीक है, तो इसको तुझके बाबरी कहते थे, तो ये आपका, अ, तुर्की भाषा में लिखा गया था। नेक्स्ट आपका है who among the following was the author of Badshahnama, तो ये ऑलरेडी हम पहले भी ये क्वेश्चन देख चुके हैं, अब्दुल हमीद लाहौरी, ठीक है। What was Ziyarat in the language of the Sufi, uh, ये सूफी संत के संबंध में जियारत क्या था? तो Ziyarat pilgrimage to the tomb of Sufi saint for seeking बरकत यानी स्पिरिचुअल ग्रेस, तो ये आपका जो था वो जैसे फॉर एग्जांपल अजमेर शरीफ या फिर आप जो शेख निजामुद्दीन औलिया की वगैरह की दरगाह दिल्ली में विजिट करते हैं। नेक्स्ट है विच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है, which of the following statements about Veerashaiva tradition are correct. तो वीराशैवा ट्रेडिशन के बारे में it was started by a Brahmana named Basavanna, सही है। He was a minister in the court of Kalachuri, uh, ruler, ये भी सही है। Its follower are also known as Lingayats, ये भी आपका सही है, तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा जब तीनों सही है तो। नेक्स्ट कह रहा है which of the following statements is are not correct about Bhakti tradition in South India, तो कौन सही नहीं है। Earliest Bhakti movements in India were led by Alvars and Nayanar Sant, तो ये स्टेटमेंट तो सही है लेकिन ये हमारा आंसर में शामिल नहीं होगा। नेक्स्ट है Nalayira Divya Prabandham frequently described as Tamil Veda is an anthology of composition by the Alvars. ये स्टेटमेंट भी सही है, लेकिन ये हमारा आंसर में शामिल नहीं होगा। Karaikal Ammaiyar women Alvar saint supported patriarchal norms, no, ये वुमेन थी, इन्होंने पैट्रियार्कल नॉर्म का अपोजिट अपोज किया, तो ये सी इसका हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट आपका है 47, what did Ain Akbari seek to promote within the frontiers of the Mughal state? तो जो आईने अकबरी है वो क्या ये प्रेजेंट करता है? First, social disharmony influenced by the whims of the nobility, नहीं, सोशल डिसहार्मनी क्यों ये करेगा, ये नहीं आपका होगा। Second statement, secession of the provincial units from central unit, no. Social harmony with the support of a strong ruling class, yes, ये आपका सही है, तो ये सी इसका सही हो गया। नेक्स्ट है Tevaram, Tevaram a Tamil collection of poem and text is dedicated to, तो ये शिव को, लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, सॉरी ये अच्छा 50 नंबर पहले देख ले। Ibn Battuta's work Rihla completed in 1355 age, तो इब्न बतूता का जो रिहला है वो क्या चीज है? तो एन ऑटोबायोग्राफी, शायद ये लगेगा आपको, लेकिन ऑटोबायोग्राफी ये नहीं है। An account of the Delhi sultans from Aibak to Ghiyasuddin Tughlaq, तो ये बी है। अब एक क्वेश्चन ऑफ 49 आपका बच रहा। Aurangzeb had compiled the greatest digest of Islamic law called, तो जो उसने क्या था, क्या फतवा ए आलमगीरी, तो ये औरंगजेब को आलमगीर भी कहा जाता था। तो यदि ये आपको पता होता तो फिर आप इसको बना सकते थे कि उन्हें फतवा ए आलमगीरी, क्योंकि उन्हें आलमगीर भी कहा जाता था। तो ये आपके 50 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। फिर हम मॉडर्न में देखेंगे, इसी ढंग से चीजें चलते रहेगी। फिर जब कंबाइंड भी आपको टेस्ट दिया जाएगा। Okay, thank you.